हेलो फ्रेंड्स, आज हम सरकार के अंग के बारे में अध्ययन करेंगे, अर्थात how many organs the government have. तो हम जैसा कि सभी जानते हैं कि किसी भी सरकार के तीन अंग होते हैं। व्यवस्थापिका जो कानूनों का निर्माण करती है, अर्थात लेजिस्लेटिव लेटिव जिसका मेन जो फ़ंक्शन है वो है लॉ मेकिंग। और जिन कानूनों को व्यवस्थापिका ने बनाया है उनको इम्प्लाइड करने का, लागू करने का जो कार्य है वो एग्जीक्यूटिव या कार्यपालिका के द्वारा किया जाता है। इसी प्रकार से जो कानून व्यवस्थापिका ने बनाए हैं, लेजिस्लेचर ने लॉ मेकिंग की है, कार्यपालिका ने उसका इम्प्लीकेशंस किया है और वो सही है या नहीं है, वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन है या नहीं है, इसका जो निर्णय करता है वो है न्यायपालिका। तो तीनों अंग सरकार के बहुत ज़रूरी होते हैं और हर अंग अपना कार्य सुचारू रूप से कर सके, इसलिए इनके कार्यों का वर्गीकरण किया गया है। तो हम बात करते हैं सबसे पहले कार्यपालिका की, कि कार्यपालिका क्या है, इसके कितने प्रकार हैं, इसके क्या कार्य हैं और जो कार्यपालिका है वो किस प्रकार से अपना कार्य करती है। तो सबसे पहले हम इसके अर्थ के बारे में जानेंगे। जैसा कि अभी हमने देखा कि जो व्यवस्थापिका के द्वारा कानून बनाए जाते हैं उनको कार्य रूप में परिणित करना एग्जीक्यूटिव का काम है और उसके आधार पर ही वह प्रशासन का, एडमिनिस्ट्रेशन का संचालन करता है। जैसा कि डॉक्टर गार्डनर ने कहा है कि विस्तृत एवं सामूहिक रूप में कार्यपालिका अंग में उन सब कार्यकर्ताओं तथा संस्थाओं के समूह सम्मिलित हैं जो राज्य की उस इच्छा को कार्यान्वित करते हैं जो कानून के रूप में निर्मित कर व्यक्त की जाती है। In a broad and collective sense, the executive organs embrace the aggregate to totality of all the functionaries and agencies which are concerned with the execution of the will of the state that will has been formulated and expressed in terms of law. तो इस प्रकार से हमने देखा कि जो कार्यपालिका है वो प्रशासन से संबंधित कार्य करती है, जो कानून बना दिए गए हैं उनका प्रयोग में लाती है और उसी के आधार पर अपना प्रशासन का संचालन करती है। बात करते हैं हम कार्यपालिका के प्रकार की।
तो कार्यपालिका का जो पहला प्रकार है, वह है एकल और बहुल कार्यपालिका, सिंगल एंड प्लूरल एग्जीक्यूटिव। अब एकल कार्यपालिका क्या है? तो इसका तात्पर्य होता है कि जो अंतिम रूप से कार्यपालिका की जो शक्तियाँ हैं, वो किसी व्यक्ति विशेष में ही, एक व्यक्ति में निहित होती है और शासन प्रबंध, यद्यपि यह अलग बात है कि शासन प्रबंध की दृष्टि से उसका विभाजन किया जाए, लेकिन सर्वे सर्वा एक और सिर्फ़ एक ही व्यक्ति होता है, जैसे अमेरिका का राष्ट्रपति। इसके अतिरिक्त जैसे इंग्लैंड और भारत जहाँ पर की पार्लियामेंट्री सिस्टम है, वहाँ पर भी एकल कार्यपालिका के उदाहरण है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के पास ही सारी जो शक्तियाँ हैं, पावर्स हैं, वो वही रखता है, हेल्ड करता है। अब बात करते हैं कि बहुल कार्यपालिका क्या है। बहुल कार्यपालिका से तात्पर्य है कि इसके अंतर्गत अंतिम रूप से कार्यपालिका शक्ति किसी एक व्यक्ति में निहित न होकर व्यक्तियों के समूह में निहित होती है, अर्थात यहाँ पर कलेक्टिवली पावर्स होती हैं। और जहाँ जैसे कि वर्तमान में हम देख सकते हैं कि स्विट्जरलैंड में बहुल कार्यपालिका पाई जाती है, अर्थात यहाँ पर सात व्यक्ति होते हैं और उनके पास बारी बारी से छः छः महीने के लिए ये जो कहना चाहिए कि चेयरपर्सन का पद है वो आता रहता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? सामूहिक कार्यपालिका या बहुल कार्यपालिका। इसके अतिरिक्त जो इसके दूसरा प्रकार है वो है नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव, नाममात्र की और वास्तविक कार्यपालिका। नाममात्र की कार्यपालिका वो कार्यपालिका होती है जिसे संविधान के द्वारा यद्यपि समस्त शक्तियाँ प्रदान की गई हो, लेकिन व्यवहार में वह उस शक्ति का प्रयोग नहीं करता है। व्यवहार में उस शक्ति का प्रयोग कोई और ही करता है। यद्यपि ये बात अलग है कि सारे प्रशासन का संचालन उसी के नाम पर किया जाता है, समस्त कार्य उसी के नाम पर होते हैं, लेकिन हकीकत में वह अपनी शक्तियों का स्वयं प्रयोग नहीं करता है। जैसे कि पार्लियामेंट्री सिस्टम जहाँ पर होता है, वहाँ पर जो राष्ट्रपति होता है या फिर जो राजा होता है या रानी होती है, उसके पास समस्त शक्ति होती है, लेकिन वो अपनी पावर्स का इस्तेमाल खुद नहीं करते हैं। जैसे भारत का राष्ट्रपति जिसके नाम पर सारा प्रशासन चलता है, इसी प्रकार से ब्रिटेन में जो महारानी है, सारा प्रशासन उसी के नाम से चलता है, लेकिन वास्तविक रूप से उनकी शक्तियों का प्रयोग कौन करता है? प्रधानमंत्री और उसका मंत्रिमंडल।
वास्तविक कार्यपालिका अर्थात जो नाममात्र की कार्यपालिका को जो शक्ति प्रदान की जाती है और व्यवहार में जो व्यक्ति या जो पदाधिकारी इस शक्ति का प्रयोग करता है, उसे वास्तविक कार्यपालिका कहा जाता है। जैसे अभी अपन ने एग्जाम्पल लिया कि हमारे यहाँ पर राष्ट्रपति नाम मात्र का शासक है, लेकिन मंत्रिमंडल और उसका प्रधानमंत्री वास्तविक रूप से इन शक्तियों का प्रयोग करता है। इसी प्रकार से नेक्स्ट कार्यपालिका है संसदात्मक और अध्यक्षात्मक, अर्थात पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल एग्जीक्यूटिव। संसदीय कार्यपालिका में कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में अपूर्व गठबंधन होता है और इसके अंतर्गत कार्यपालिका का जो निर्माण है वो व्यवस्थापिका के द्वारा ही किया जाता है। यह चीज़ हमने संसदात्मक और अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था जब पढ़ी थी तभी भी बताया था कि जहाँ पर कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में घनिष्ठ संबंध पाया जाता है वहाँ पर संसदात्मक व्यवस्था होती है और कार्यपालिका अपने प्रत्येक कार्य के लिए व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है। वह व्यवस्थापिका के प्रसाद पर्यंत तक ही अपने पद पर बनी रह सकती है। यदि व्यवस्थापिका विश्वास का प्रस्ताव पारित कर दे तो उसे अपने पद से हटना पड़ता है। लेकिन अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में इसके बिल्कुल अलग होता है। अर्थात यहाँ पर, कहाँ पर अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में कार्यपालिका व्यवस्था से पिका से बिल्कुल अलग होती है। संविधान के द्वारा दोनों की शक्तियाँ बटी रहती है और वे एक दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करती हैं। क्यों नहीं करती है? क्योंकि यहाँ पर शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत पाया जाता है। इसके अतिरिक्त अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में नाम मात्र और वास्तविक कार्यपालिका का भेद नहीं होता है। यहाँ पर समस्त शक्तियाँ यहाँ के राष्ट्रपति के द्वारा ही प्रयोग की जाती हैं। तो इस प्रकार जहाँ संसदात्मक कार्यपालिका कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के घनिष्ठ संबंध पर आधारित होती है, वहीं अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में ऐसा नहीं होता है। कार्यपालिका में संसदीय कार्यपालिका लोकतंत्र की धारणा के ज़्यादा निकट है। इसी प्रकार से नेक्स्ट है पैतृक और निर्वाचित कार्यपालिका, अर्थात हेरिडिटरी एंड इलेक्टिव एग्जीक्यूटिव। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इंग्लैंड का प्रशासन, अर्थात जहाँ पर राजा या रानी की जो कि हेड ऑफ़ स्टेट होते हैं, उनकी मृत्यु के पश्चात उनका पुत्र या उनका उत्तराधिकारी गद्दी पर आसीन होता है। जैसा कि ब्रिटेन में, नॉर्वे में, Sweden Denmark, Holland, Belgium, Japan, Nepal, Afghanistan, Ethiopia, यहाँ पर पैतृक कार्यपालिका पाई जाती है। लेकिन जहाँ पर राज्य का अध्यक्ष जनता द्वारा प्रत्यक्ष डायरेक्टली और इनडायरेक्टली चुना जाता है, उसको जनता द्वारा निर्वाचित होता है तो उसे हम निर्वाचित कार्यपालिका कहते हैं। जैसे भारत है, फ्रांस है, इटली, अमेरिका, इन देशों में जो कार्यपालिका पाई जाती है वह कैसे कार्यपालिका होती है? निर्वाचित कार्यपालिका। तो इस प्रकार से हमने आज देखा कि जो भी शासन व्यवस्था होती है वह सरकार के अंगों में कार्यपालिका एक महत्वपूर्ण अंग है और यह विभिन्न प्रकार की होती है। हर देश में अलग अलग तरह से कार्यपालिका पाई जाती है। उनका स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग होता है। कहीं वास्तविक है, कहीं नाम मात्र की है, कहीं पैतृक है, कहीं निर्वाचित कार्यपालिका है। कल हम इसके कार्यों के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।